पुलिस वालों ने उनको टोका और उन्होंने पुलिस वालों को ही ठोका। जब पुलिस वालों को ठोका तो पुलिस वाले भी उनको ले गए ठोकने के लिए। झाड़ फूक वाले बाबा ने झाड़ा मारना शुरू किया। वहाँ उनका चिमटा पड़ा हुआ था, चिमटा लड़के ने उठाया और वो बाबा जी के पीछे बाबा जी आगे आगे। कि मैंने देखा है कि उन्होंने ईसीजी की मशीन ही तोड़ तोड़ डाली डॉक्टर साहब की, और डॉक्टर साहब भी खौफ में आ गए कि ये क्या हुआ। तो इसके सात लक्षण होते हैं जिसमें से तीन होने चाहिए जो कम से कम एक हफ्ते तक प्रेजेंट होने चाहिए ताकि आप बोल सकें Mania है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Mania की। एक सज्जन थे जिनकी उम्र लगभग सैंतीस साल की थी, बच्चे थे, वाइफ थी, घर वाले थे, जॉइंट फैमिली थी। और अचानक उनकी वाइफ ने नोटिस किया कि पिछले तीन चार हफ्ते से जो है इनको नींद थोड़ी कम आ रही है और उसके बावजूद भी ये थोड़ा फ्रेश फील करते हैं, ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। पहले तो ये 20 मिनट की सैर करके वापस आ जाते थे, बट आजकल एक एक घंटा सैर कर रहे हैं और पिछले हफ्ते भर से तो इनके घुटने में भी दर्द रहने लगा है, जो कि उनके स्वभाव का हिस्सा नहीं था कि इतनी लंबी सैर करें। और उसके बाद तो उन्होंने कमाल ही कर दिया। उनकी ऑफिस की बस आती थी और उनका ऑफिस लगभग सात किलोमीटर की दूरी पे था, तो वो ना इंतज़ार ही नहीं कर पाते थे बस का और पैदल ही ऑफिस चले जाते थे, जो कि उनकी वाइफ को थोड़ा अजीब लगा। बात यही नहीं रुकी, दो हफ्ते पहले उनकी वाइफ ने देखा कि उनकी जेब से कॉन्डम निकला। जब उन्होंने पूछा तो उन्होंने बड़ा प्राउडली बताया कि वो प्रोस्टिट्यूट के साथ सेक्स करने के लिए गए थे, जो कि घर में भूकंप मच गया और लड़की वाले जो उनके घर वाले भी आ गए, उनके घर वाले भी आ गए, लेकिन लड़का जो था वो मानने के लिए तैयार ही नहीं था कि उसने कुछ गलत भी किया है। किया है तो क्या होगा, मैं तो मर्द हूँ, जो कि उनके स्वभाव का बिल्कुल भी हिस्सा नहीं था। बात तो तब बिगड़ी जब पड़ोसी ने उनको कुछ कह दिया और उन्होंने रॉड उठा के उसकी गाड़ी का शीशा तोड़ दिया और पुलिस घर आ गई। तो उसके बाद उन्हें रियलाइज़ हुआ कि कुछ गड़बड़ है, कुछ तो है जो अचानक ही बिहेवियर में इतना चेंज आ रहा है। और उसी तरह क्या होता है दोस्तों, ये लीगल कोई पहला केस नहीं है। मेरे एक और पेशेंट थे, एक बार वो बैठे हुए थे, थोड़ी तेजी में थे, पुराने पेशेंट थे, दवाई उन्होंने छोड़ दी थी। पुलिस वालों ने उनको टोका और उन्होंने पुलिस वालों को ही ठोका। जब पुलिस वालों को ठोका तो पुलिस वाले भी उनको ले गए ठोकने के लिए। रात भर वो पिटते रहे। एस एच ओ जो था थोड़ा दिल का अच्छा था। जब एस एच ओ साहब आए तो उन्होंने कहा यार इसकी तो मानसिक तबीयत ठीक नहीं है, और उनके घर वाले भी तब तक वहाँ पहुँच गए, उनको फ़ोन किया गया, उन्होंने पर्चे दिखाए कि इनका इलाज चल रहा है, इन्होंने दवाई पिछले दो तीन महीने से खाई नहीं है, इसलिए इनकी तबीयत ख़राब है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इस तरह की चीज़ें जो हैं हो जाती हैं, पेशेंट करना नहीं चाहता। उसके अलावा एक और पेशेंट थे जो मेरे सीनियर के थे और मेरे प्रोफेसर के थे, जब मैं पीजी कर रहा था। तो अचानक क्या किया, उनकी अच्छी रिच फैमिली थी, बिजनेस फैमिली थी, और उन दिनों नया नया वो पूल का टेबल जो था वो चला था। तो पूल के टेबल में उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा कि मैंने पूरी दिल्ली ही बदल डालूंगा। उन्होंने सौ पूल के टेबल खरीद लिए और एक पूल की टेबल की कीमत लगभग एक लाख रुपए थी। क्या आप इमेजिन कर सकते हैं, आज से पंद्रह साल पहले एक करोड़ रुपया खर्च किया गया और वो बिज़नेस आइडिया पूरे की तरह फ्लॉप रहा और उसमें घर वालों को चालीस लाख में वो सारे के सारे पूल टेबल वापस करने पड़े। उसी तरह एक और केस है, उसमें लड़की थी और लड़की को क्या Mania हुआ। जब वो Mania हुआ तो वो तेज़ी में आ गई। तेज़ी में आने के साथ उसने क्या किया, पड़ोस के लड़के को I love you कह दिया और एक गुलाब का फूल दे दिया। तो उसकी वजह से घर वाले बहुत ही परेशान हो गए और बाद में उसने ये भी कहना शुरू कर दिया कि मेरे में शायरा वाली माता है, ये है, वो है। तो इन सभी केसेस को मैंने देखा अपने क्लिनिक पे, इलाज किया और जो है पेशेंट एक दो महीने में ठीक भी हो गए और घर वाले बड़े हैरान हो गए कि इतनी जल्दी ठीक हो जाते हैं, क्योंकि अक्सर क्या होता है लोग झाड़ फूक में आ जाते हैं और ऊपरी चक्कर समझते हैं, बालाजी भी जाते हैं। और उसके बाद एक बार तो बहुत ही इंटरेस्टिंग इंसिडेंट हुआ था कि झाड़ फूक के लिए मरीज़ को लेके गए और झाड़ फूक वाले बाबा ने झाड़ा मारना शुरू किया। वहाँ उनका चिमटा पड़ा हुआ था, चिमटा लड़के ने उठाया और वो बाबा जी के पीछे, बाबा जी आगे आगे। तो पेशेंट के घर वाले समझ गए कि अब ये बाबा जी की बस की बात नहीं है, इन्हें शायद हमें कोई और ही इलाज कराना पड़ेगा। दोस्तों Mania में होता क्या है, एक तो जेनेटिक है, अगर शुद्ध हिंदी में भाषा करें तो ख़ानदानी बीमारी भी हो सकती है। मैंने तो ऐसा भी देखा है कि पिताजी को Mania था, दादाजी को भी Mania था, बेटे को भी Mania है। तो एक तो ये ख़ानदानी हो सकती है। दूसरा है कि इसमें जो न्यूरोकेमिकल्स होते हैं, डोपामिन, नॉरएपिनेफ्रिन, वो जो चीज़ें डिप्रेशन में कम होती हैं वो इसमें बढ़ जाती हैं। और इसमें काउंसलिंग का बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, सबसे पहले मेडिसिन का रोल आता है और मेडिसिन का इफेक्ट जो है वो हफ्ते भर में आ भी जाता है। और जो मेडिसिन दी जाती हैं उनको मूड स्टेबलाइज़र कहा जाता है। मूड स्टेबलाइज़र का मतलब होता है जैसे लिथियम है, सोडियम वैल्प्रोएट है या कार्बामाज़ेपिन है। 90 टू 90% पेशेंट तो इन्हीं दवाइयों से सेटल हो जाते हैं या कॉम्बिनेशन से। इसके अलावा कई बार पेशेंट को एंटीसाइकोटिक की भी ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि पेशेंट को कई बार डिल्यूजन्स होने लगती हैं कि मैं बहुत बड़ा इंसान हूँ, मैं इसको जानता हूँ, शेरा वाली माता मेरे अंदर है, कृष्ण भगवान आ गए हैं एंड सो ऑन। तो उसमें एंटीसाइकोटिक की ज़रूरत पड़ती है। और इसके अलावा इसमें एक दवाई की ज़रूरत पड़ती है जिसको बोलते हैं बेंजोडाइजेपिन, जो कि नींद की गोलियां हैं, जिनका नाम सुनते ही लोग खौफ में आ जाते हैं। बट उस पर हम प्रॉपर एक वीडियो ही बना देंगे कि नींद की गोलियों के क्या क्या साइड इफेक्ट हैं। आपके मन में कोई दुविधा मैं छोड़ूंगा ही नहीं, मैं ही बता दूंगा क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं और कितनी खानी चाहिए या कितनी नहीं। जब ये तबीयत थोड़ी ठीक हो जाए उसके बाद आप चाहें काउंसलिंग तो वो काउंसलिंग भी करा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका इलाज जो है वो ज़रूर कराना चाहिए अपने नज़दीकी psychologist या साइकाट्रिस्ट, नहीं नॉट psychologist, नज़दीकी साइकाट्रिस्ट के पास जाके आपको ये इलाज कराना पड़ेगा, क्योंकि साइकाट्रिस्ट भी इस चीज़ को मैनेज कर पाएगा। शुरू में क्या होता है, कई बार घर वाले फैमिली डॉक्टर के पास ले जाते हैं और जो Mania एक ऐसी क्लिनिकल कंडीशन है जिसको साइकाट्रिस्ट ही बेहतर ढंग से समझ पाता है। तो कई बार तो ऐसा भी होता है कि मैंने देखा है कि उन्होंने ईसीजी की मशीन ही तोड़ तोड़ डाली डॉक्टर साहब की, और डॉक्टर साहब भी खौफ में आ गए कि ये क्या हुआ। क्योंकि आमतौर पे क्या होता है, साइकेट्रिस्ट को तो आदत होती है अगर पेशेंट चिल्लाए या बदतमीजी से कुछ बोल भी दे, लेकिन आम डॉक्टर को तो ये नहीं एक्सेप्टेबल होता ना कि कोई उनकी बेइज्जती कर दे या कुछ बोल दे, क्योंकि Mania का मरीज़ क्या बोल देगा कुछ नहीं पता, कब आके आपके गले लग जाएगा कुछ नहीं पता, कब आपको I love you बोल देगा कुछ नहीं पता। तो इसलिए ये जो है बहुत ही सीरियस कंडीशन है। वैसे तो ये बिना इलाज के भी तीन से छः महीने में अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन जो लक्षण मैंने आपको बताया आप खुद ही समझ सकते हैं कि क्या तीन से छः महीने इंतज़ार करना सही भी होगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अक्सर जब किसी को Mania होता है तो उनको बाइपोलर भी हो जाता है over a period of time, क्योंकि Mania के साथ डिप्रेशन का कॉम्बिनेशन रहता ही है। तो वो उसका लिंक भी हम इसके डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। पुराने वीडियोस भी हैं, नए भी हैं, वो आप देख सकते हैं, इस बीमारी को समझ सकते हैं। और जिनको मदद की ज़रूरत है उनकी मदद जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी करना चाहिए। बल्कि साइकेट्रिस्ट की ये ड्यूटी होती है कि वो पेशेंट को साइको एजुकेट करे कि जब भी आपको लगे इसकी नींद कम और ये फ्रेश ज़्यादा है, बातें ज़्यादा करने लग रहा है, तो उस केस में आपको दिखाने की ज़रूरत है। अगर मैं लक्षणों की बात करूं तो इसके सात लक्षण होते हैं, जिसमें से तीन होने चाहिए जो कम से कम एक हफ्ते तक प्रेजेंट होने चाहिए ताकि आप बोल सकें Mania है। तो सबसे पहला लक्षण तो यही है, ज़्यादा बातें करना, दूसरों को बातों में टांग अड़ाना। उसके बाद है नींद कम आना बट फ्रेश फील करना। उसके बाद है नई कई सारी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जाना या एक्टिविटीज़ को ज़्यादा करना, जैसे कि दस बीस मिनट की वॉक की जगह एक घंटा वॉक करना, तो फ़ायदे की जगह घुटने में दर्द हो गया। उसके बाद मन जो है वो बहुत खुश रहना, एक से दूसरे नए नए विचार आना। उसके बाद ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होना जैसे पहले नहीं होता, जैसे सेक्स की मैंने ऑलरेडी डिस्कस की, रिलीजन की, नशे की। कई बार ऐसा होता है कि लोग गांजा पीने लग जाते हैं या सिगरेट पीने लग जाते हैं या दारू पीने लग जाते हैं, जो वो पहले नहीं करते थे, और करते भी थे तो मात्रा बढ़ जाती है, और करते भी थे तो घर वालों के सामने बेशर्मी से करने लग जाते हैं, जो कि उनके स्वभाव का हिस्सा नहीं होता। उसके बाद जो है एक चीज़ पे टिक नहीं पाना, इधर से उधर चले जाना, तो जिसको डिस्ट्रैक्टेबिलिटी बोलते हैं कि एक काम छोड़ के दूसरे पे, दूसरा काम छोड़ के तीसरे पे। तो ये एक सीरियस और गंभीर साइकेट्रिक इमरजेंसी है जिसको एक साइकेट्रिस्ट ही हैंडल करे तो बहुत अच्छी बात है। इसके लिए आप किसी भी अपने नज़दीकी साइकेट्रिस्ट का ओपिनियन ले सकते हैं, और उसके बाद अगर आपको लगता है पेशेंट की तबीयत थोड़ी ठीक हो गई है और उसको समझाना है कि बीमारी क्या है, कैसे है, क्या करना है, तो उसके लिए जो है फिर आप जो है psychologist की मदद भी ले सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।